दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, अभिवादन स्वीकार करें। शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। मध्य प्रदेश के सभी बावन जिलों की खबरें। सरकार की बड़ी योजना है। पुलिस के जवानों के लिए फ्री में नाश्ता एवं भोजन की व्यवस्था कर रही सरकार। वहीं कॉलेज के छात्र तथा छात्राओं का अगली कक्षा में प्रमोशन। वहीं किसानों के लिए फसल बीमा को लेकर बड़ी खबर है। तो चलिए देखते हैं सारी खबरें विस्तार से। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी प्रकार की खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। खबरें पूरी पाने के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। कोरोना की तीसरी लहर से निपटने की तैयारी में प्रदेश सरकार प्रदेश भर में हुई ऑक्सीजन प्लांट की मॉक ड्रिल, अर्थात प्रदेश के सभी ऑक्सीजन प्लांटों की चेकिंग की गई। भोपाल समेत प्रदेश भर में पिछले एक हफ्ते से कोरोना के मरीज बढ़ने के बाद अस्पतालों में लगे उपकरणों की टेस्टिंग करने के निर्देश सीएम शिवराज सिंह चौहान ने अधिकारियों को दिए। इसी कड़ी में तीसरी लहर की आशंका के मद्देनजर छोटे बड़े अस्पतालों में लगाए गए ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स की बुधवार सुबह नौ बजे से मॉक ड्रिल शुरू हुई। छह घंटे तक प्लांट्स को चलाकर देखा जा रहा है। लगातार चलाने में कोई तकनीकी दिक्कत तो नहीं आ रही है। मॉक ड्रिल के दौरान यह भी देखा जाएगा कि ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट से निकलने वाली मेडिकल ऑक्सीजन में शुद्धता कितनी है। यह माना जाता है कि तरल ऑक्सीजन अट्ठानवे फीसदी तक शुद्ध होती है, जबकि प्लांट्स में तैयार होने वाली मेडिकल ऑक्सीजन की शुद्धता बयानवे फीसदी तक ही रहती है। पूरे प्रदेश में दो सौ एक ऑक्सीजन जनरेटर प्लांट लगाए गए हैं। इनमें एक सौ अठहत्तर पूरी तरह से तैयार होकर काम करने की स्थिति में आ गए हैं। इन्हीं का बुधवार को ड्राई रन किया जा रहा है ताकि आने वाली कोरोना की तीसरी लहर से निपटा जा सके। किसानों के लिए बड़ी खबर है। फसल बीमा को लेकर बड़ी खबर सामने आई है। मध्य प्रदेश में फसल बीमा कराने के लिए अब लगेगी किसान चौपाल। किसानों को प्राकृतिक आपदा की स्थिति में फसलों को होने वाले नुकसान से बचाने के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा अधिक से अधिक कराया जाएगा। इसके लिए सरकार पहली बार मध्य प्रदेश में किसान चौपाल लगाने जा रही है। पाँच हजार जगहों पर यह चौपाल लगेगी, जिससे किसानों को फसल बीमा की जानकारी मिलेगी। इसमें कृषि और फसल बीमा करने वाले कंपनियों के प्रतिनिधि किसानों को फसल बीमा कराने के फायदे बताएंगे। इस दौरान वे किसान अपने अनुभव भी साझा करेंगे जिन्हें फसल बीमा का लाभ मिला है। मध्य प्रदेश में रबी फसलों का इकतीस दिसंबर तक बीमा होना है। सहकारी बैंकों से अल्पावधि ऋण वाले किसानों का प्रीमियम काटकर बैंक बीमा कर लेते हैं, लेकिन अऋणी किसानों की इसमें रुचि कम रहती है। पिछले साल जब खरीफ फसलें अतिवर्षा से प्रभावित हुई थी, तब सरकार ने केंद्र सरकार की विशेष अनुमति से अभियान चलाकर फसल बीमा कराया था। किसानों से प्रीमियम जमा करने के लिए रविवार को भी बैंकों की शाखाएं खुलवाई गई थी पिछले बार। इसका फायदा यह हुआ कि बीमा कराने वाले किसानों की संख्या लगभग चालीस लाख तक पहुंच गई। इसे देखते हुए अब कृषि विभाग ने तय किया है कि किसानों को फसल बीमा कराने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए गांवों में चौपाल लगाई जाएंगी। इसके लिए प्रचार रथ भी गांव-गांव भेजे जा रहे हैं। कृषि विभाग के अधिकारियों का कहना है कि पिछले खरीफ सीजन में अतिवर्षा से प्रभावित फसलों का बीमा किसानों को जल्द मिलेगा।
इसके लिए प्रक्रिया अंतिम चरण में है। संभावना जताई जा रही है कि पाँच हज़ार करोड़ रुपए तक बीमा किसानों को मिल सकता है, तो बहुत अच्छी बात है। हालांकि यह बात पहले भी आई थी कि किसानों को जल्द ही फसल बीमा का मुआवजा मिलेगा। इसके पहले खरीफ सीजन 2018 में नौ लाख इक्यावन हज़ार किसानों को एक हज़ार नौ सौ सत्तासी करोड़ रुपए, रबी सीजन 2018-19 में दस लाख बयालीस हज़ार किसानों को एक हज़ार तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए, खरीफ सीजन 2019 में चौबीस लाख उनपचास हज़ार किसानों को पाँच हज़ार सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए, वहीं रबी सीजन 2019-20 में छियानवे हज़ार आठ सौ चौबीस किसानों को तिरपन दशमलव छः दो करोड़ रुपए का फसल बीमा मिल चुका है, जिससे किसानों को बहुत राहत मिल रही है। खरीफ सीजन 2019 में केंद्र सरकार के पोर्टल में प्रविष्टि नहीं हो पाने के कारण दो लाख चौंसठ हज़ार किसानों को बीमा नहीं मिल पाया था। इसके लिए राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से विशेष अनुरोध करके पोर्टल खुलवाकर प्रविष्टि कराई। इससे किसानों को तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए का फसल बीमा मिलेगा। तो इस प्रकार से फसल बीमा को लेकर बड़ी खबर है जो किसानों को राहत देगी। वहीं कॉलेज छात्रों के लिए बड़ी खबर है, सरकारी एवं निजी कॉलेजों के 77% छात्र छात्राएं अगली कक्षा में प्रमोट हो चुके हैं। परीक्षा परिणाम समय पर जारी नहीं होने से कॉलेजों की परेशानी बढ़ गई है। स्नातक, स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम के हजारों विद्यार्थियों के प्रवेश नवीनीकरण की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई है। इसे छात्र छात्राओं को कॉलेज ने अगली कक्षाओं में अभी तक प्रमोट नहीं किया था। इस समस्या को देखते हुए उच्च शिक्षा विभाग ने प्रवेश नवीनीकरण की तारीख में फेरबदल कर दिया। अब विद्यार्थियों को यूजी सेकेंड, थर्ड ईयर और पीजी थर्ड सेमेस्टर में 10 दिसंबर तक प्रमोट करने की बात कही है। अधिकारियों के मुताबिक देवी अहिल्या विश्वविद्यालय के दायरे में आने वाले सरकारी निजी कॉलेजों के 77% छात्र छात्राओं को अगली कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा या फिर दिया गया है। तो इस प्रकार से कॉलेज छात्र तथा छात्राओं के लिए गुड न्यूज है। गृह मंत्री की बड़ी घोषणा है, मध्य प्रदेश में होमगार्ड जवानों को ड्यूटी के दौरान मिलेगा मुफ्त नाश्ता एवं भोजन। मध्य प्रदेश में अब पुलिस कर्मियों की तरह होमगार्ड को भी ड्यूटी के दौरान नाश्ता भोजन के लिए भत्ता दिया जाएगा। पुलिस और होमगार्ड के जवानों में असमानता मिटाने के लिए यह फैसला लिया गया है सरकार द्वारा। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी ने इस निर्णय की जानकारी दी। होमगार्ड जवानों के साथ एसडीआरएफ कर्मियों को भी यह सुविधा मिलेगी। गृह मंत्री ने बताया कि होमगार्ड भी पुलिस कर्मचारियों की तरह पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ ड्यूटी करते हैं। उनके साथ समानता का व्यवहार होना चाहिए। उनके साथ समानता का व्यवहार हो, इसके लिए गृह विभाग ने यह निर्णय लिया है। इसके लिए बजट में 25-25 लाख रुपए का प्रावधान भी कर दिया गया है। गृह विभाग ने इस व्यवस्था को लागू करने के संबंध में आदेश का प्रारूप भी तैयार कर लिया है। तो इस प्रकार से होमगार्ड जवानों के लिए राहत की बात है। इस पर गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने दिया है बड़ा बयान। तो चलिए सुनते हैं गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी को लाइव।
हमारे जो जवान हैं होमगार्ड के एसडीईआरएफ के, ये दोनों जो जवान थे अभी तक इन्हें ड्यूटी के दरमियान में जैसे आठ घंटे हो जाते थे पूर्ण, तो नाश्ता और भोजन वगैरह नहीं मिलता था। तो इस बार के बजट में हम 25-25 लाख का दोनों के लिए, एसडीईआरएफ के लिए और होमगार्ड के जवानों के लिए प्रावधान कर रहे हैं कि अब इन्हें नाश्ता और भोजन भी दोनों मिलेंगे।
कोरोना की तीसरी लहर को लेकर सभी चिंतित हैं। बूस्टर डोज बनेगा अब कोविशील्ड। नए वेरिएंट से लड़ने की तैयारी में कोविशील्ड को बनाया जाएगा बूस्टर डोज। नए वेरिएंट से लड़ने की तैयारी में अब कोविशील्ड बूस्टर डोज बन सकती है। दरअसल एसआईआई ने कोविशील्ड को बूस्टर डोज बनाने की मांग डीसीजीआई से की है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने देश में वैक्सीन के पर्याप्त स्टॉक और नए कोरोना वायरस वेरिएंट के उत्पाद के कारण बूस्टर शॉट की मांग का हवाला देते हुए बूस्टर खुराक के रूप में कोविशील्ड के लिए भारत के ड्रग रेगुलेटर की मंजूरी मांगी है। यदि यह मंजूरी मिल जाती है तो कोविशील्ड अब कोरोना वेरिएंट से लड़ने के लिए, कोरोना की तीसरी लहर से लड़ने के लिए बूस्टर डोज का काम करेगी। तो इस प्रकार से जानकारियाँ थी। यदि आपको जानकारियाँ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और यदि आपने वीडियो पूरा देखा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वे भी जानकारियों से अपडेट रहें और जानकारियों का लाभ ले सकें। तो आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं सर अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय।